आज की प्रेस कॉंफरेंस एक जूट जम्मू पार्टी के द्वारा जो प्रोटेस्टिंग चात्र हैं उन्हें समर्थन एक्स्टेंड करने के लिए की गई है जिस तरीके से सरकार ने पिछले कुछ दिन पहले जितनी भी पोस्ट इक तिस दस दोजार उन्निस से पहले रेफर की गई थी और जिसमें सेलेक्शन प्रोसेस कंक्लूड नहीं हुआ था उन्हें वापिस लेने का निरने लिया है जिससे हजारों लाखों बच्चों के भविश्य पर सवाल खड़ा हो गया है बहुत सारे बच्चे नए फ्रेश रेक्रूट्मेंट प्रोसेस से एक साइज आ गया है आप इसकी political understanding रखे या legal understanding रखे दोनों ही तरीकों से यह order गलत है यह overall यह youth को प्रोचाहन देने की नीती सरकार की होनी चाहिए यूथ के लिए opportunities of employment create करने की नीती जो सरकार की होनी चाहिए अब public employment में opportunities की बराबरी equality of opportunity in matters of public employment वो नीती निरधारन की बात होनी चाहिए उसमें भी fail होती है और legal point of view से अगर आप देखें तो बिना reasoning का एक order, unilateral एक order, चार line का एक order, जो अपने लिए बोलता नहीं है, जो speaking order नहीं है, वो legally भी untenable है, इसकी सम्वेधानिक वाइदता suspect है, it is constitutionally suspect और मुझे पूरा यकीन है कि जब SAC की, State Administrative Council की minutes of meeting भी बहार आएंग और इस order से जोड़ेंगे तो कुछ जुड़ता मिलता नजर आपको नहीं आएगा, उसमें जो reasoning, उसमें जो understanding की details आपके सामने आएंगी, मुझे नहीं लगता कि वो constitutional scrutiny withstand कर पाएंगी, तो seen from both angles, it is a flawed order, ये ऐसा order है जो बच्चों के भविश्य से खिलवाड करने का कारे करता है, हम पुर्जोर तरीके से इस order का विरोध करते हैं, सरकार को कहते हैं कि आप इस order को वापिस ली दिये, वहरानी तो तब है, मैं अपनी बात कहते हुए, कि जिस तरीके से MOS PMO ने ये कहा कि SAC ने या Union Administration ने हम से नहीं पूछा है, हमने को यादेश नहीं दिये इस तरीके का फैसला देने के, तो coordination कहा है, आपने जम्मु कुश्मीर को एक प्रयोक्षाला समझा है, आपने जम्मु कुश्मीर में जो बड़े-बड़े निरने लेने हैं, जिन निरने को लेके हजारों लाखों लोगों के जीवन पर प्रभाव पड़ता है, उस पे आपकी इस तरीके क non-cooperation या इस तरीकी की, जो coordination की कमी जो नजर आएगी, आप बड़े-बड़े फैसले ले रहे हैं और आपने चंद लोगों के हाथ में फैसले लेने की जहमता दे दी है, ठीक है, for valid reasons we understand कि democratic institutions यहां पे भी functional नहीं है, बट क्या और तरीके नहीं है, पबलिक को confidence में लेने के, क् आथ को आप decide करते हैं, सवेरे आप order pass करते हैं, मुझे लगता है कि, और इसकी background आपको देखनी पड़ी कि जो police brutalities आपने देखी है, प्रोटेस्टिंग चात्रों पे, एक order आज, दूसरा order आज, कल, तीसरा परसों, और चोथा यह, इस तरीके के orders.